कि आजकल हर 420 जवाब सवाल का भाजपा की सरकार के पास एक जवाब है, वो है 370। कहते हैं ना कि 420 का एक जवाब 370। लोग पूछ रहे हैं किसान की आत्महत्या क्यों हो रही है, 370। गटर से पानी क्यों बह रहा है, 370। हर साल 2 करोड़ नौकरी क्यों नहीं पैदा हुई, 370। लोगों को 15 लाख रुपए क्यों नहीं मिले, 370। तो मुद्दों को कहीं ना कहीं गायब कर दिया गया है और एक नया शगुफा छोड़ा गया है कि अगर हम जीत करके आएंगे तो सावरकर को भारत रत्न देंगे। तो आप 5 साल जीत करके आए हैं, केंद्र में भी आपकी सरकार रही है, आपको जिसको मन कर रहा है उसको आप भारत रत्न दे ही रहे हैं। अभी ये मुद्दा क्यों उछाला गया है? अभी ये मुद्दा इसलिए उछाला गया है ताकि इस मुद्दे की आड़ में कोई और मुद्दा नहीं हो। लेकिन महाराष्ट्र की चुनाव में जो एक यूनिक चीज़ मुझे लगा है वो ये है कि एक तो ये दुर्भाग्यपूर्ण है कि यहाँ पे कोई मोर्चाबंदी नहीं हो पाया है। जो भाजपा विरोधी दल हैं उनका आपस में युक्ति नहीं हुआ है। एनसीपी कांग्रेस बस साथ में आई है, बाकी पार्टियां अलग-अलग चुनाव लड़ रही है। लेकिन अलग-अलग चुनाव लड़ने के बावजूद मैंने ये देखा है कि आपस में एक फ्रेंडली रिलेशनशिप है इन दलों के बीच में। लोग अपने अपने जो मजबूत गढ़ हैं वहाँ से चुनाव लड़ रहे हैं, बाकी जगहों पे खुले तौर पे जो भाजपा को हराने वाला कैंडिडेट है उसको सपोर्ट करने का आह्वान कर रहे हैं। देखिए, भाजपा का घोषणा पत्र तो आरएसएस तैयार करती है, विपक्ष तो नहीं तैयार करता है। तो जो वो घोषणा पत्र तैयार करते हैं अपने चुनाव के दौरान, उस घोषणा पत्र के आधार पर जब वो 5 साल सरकार चलाते हैं तो कोई भी मुद्दा वो रिजॉल्व नहीं करते हैं, तो उस पर विपक्ष सवाल उठाएगा। भाजपा अगर अपने घोषणा पत्र में कहती है कि हम किसानों की आय दोगुनी करेंगे, वो कहती है कि हम हर साल 2 करोड़ नौकरी पैदा करेंगे, वो कहते हैं कि भ्रष्टाचारियों को जेल में डालेंगे और 15 लाख रुपए खाते में पहुंचाएंगे, तो ऑब्वियसली विपक्ष इस पे सवाल पूछेगा कि आपके पास इन सारे कामों को करने का कोई रिकॉर्ड नहीं है, आप उसको दिखा नहीं सकते हैं कि आपने कोई काम पिछले 5 साल में महाराष्ट्र की जनता के लिए किया है। तो उससे बचने के लिए आप 370 का मुखौटा लगा रहे हैं। जैसे विपक्ष ये नहीं तय कर सकता है कि भाजपा कौन सा मुद्दा चुनाव में उठाएगी, उसी तरीके से भाजपा ये नहीं तय कर सकता है कि विपक्ष उनको किन किन चीज़ों पे घेरेगा, किन चीज़ों पे सवाल पूछेगा। लोकतंत्र तो चलता इसी तरीके से है। जो आज विपक्ष में है कल वो सत्ता में थे, वो आज विपक्ष में क्यों हैं? क्योंकि जब वो सत्ता में थे तो जो वादा उन्होंने किया, जो घोषणा उन्होंने दिया, जो घोषणा पत्र उन्होंने बनाया, उस घोषणा पत्र को उन्होंने लागू नहीं किया। देखिए, संकल्प पत्र जो है एक मुखौटा है, इनके पास मोदी के मुखौटे के अलावा और कुछ नहीं है। ये म्यूनसिपल का चुनाव हो तब भी मोदी का नाम लेते हैं, ये विधानसभा का चुनाव हो तब भी मोदी का नाम लेते हैं, लोकसभा का चुनाव हो तब भी मोदी का नाम लेते हैं। मोदी मोदी करने के अलावा इनके पास इस देश की जनता को देने के लिए कुछ नहीं है, महाराष्ट्र की जनता को देने के लिए कुछ नहीं है। मुद्दा के नाम पे इनके पास सिर्फ मोदी है। और ये मोदी के नाम पर, राम के नाम पर, सावरकर के नाम पर, कभी गांधी को माला चढ़ा करके ये सब नाटक करके बाहर जा करके बुद्ध की बात करेंगे, देश में आकर के युद्ध की बात करेंगे, ये सब करने के पीछे इनका एक मोटिव है। पहले जब ये विपक्ष में थे तो चिल्लाते थे, हर बात पे चिल्लाते थे, ये कहते थे कि जो है रुपया पतला नहीं होने देंगे, हम जो है इकोनॉमी को जो है पाँच ट्रिलियन बनाएंगे। आप जब ये सत्ता चला रहे हैं, पिछले कई साल से चला रहे हैं, तो लोगों ने देखा है कि ये कोई भी वादा पूरा नहीं कर रहे हैं। तो ये क्या कर रहे हैं अब कि नए नए गड़े मुर्दे उखाड़ करके लोगों के जो उनके बुनियादी सवाल हैं उससे गुमराह करने का काम कर रहे हैं। अंग्रेज एक टैक्टिस अपनाते थे, डिवाइड एंड रूल। भाजपा ने बहुत अच्छे से वो चीज़ सीख लिया है, डाइवर्ट एंड रूल। मुद्दों को डाइवर्ट करो, लोगों को आपस में नफरत में जलाओ, आपस में लड़ाओ और राजनीति करो। इस पर वो अपना राजनीति चला रहे हैं। मैं भ्रष्टाचार के खिलाफ हूँ और मेरे बैकग्राउंड का कोई भी व्यक्ति भ्रष्टाचार का सपोर्टर नहीं हो सकता है, क्योंकि यही भ्रष्टाचारी व्यवस्था हम लोगों को गरीब और शोषित बना करके रखती है, हमको मजबूर करती है। लेकिन यहाँ एक राजनीतिक खेल समझना बहुत ज़रूरी है। जिस एनसीपी के नेता पे भ्रष्टाचार का आरोप है, जिसको ईडी नोटिस दे रही है, शाम को यदि वो भाजपा ज्वाइन कर ले तो वो भ्रष्टाचारी सदाचारी बन जाता है। इस राजनीति को एक्सपोज करना भी ज़रूरी है। जो भ्रष्टाचारी है वो भ्रष्टाचारी है, भाजपा से बाहर है तो भ्रष्टाचारी और भाजपा ज्वाइन करते हुए सदाचारी कैसे हो सकता है? आप हाथ पे गिन लीजिए कि कितने कांग्रेस और एनसीपी के नेता जिनके ऊपर भ्रष्टाचार का आरोप लगा, जिनके पास ईडी का नोटिस आया, जिनके पास सीबीआई गई, इनकम टैक्स गया, वो भाजपा ज्वाइन कर लिए, भाजपा की टिकट पे चुनाव लड़ रहे हैं। तो भाजपा क्या कर रही है दरअसल, भ्रष्टाचार को मुद्दा बना करके, भ्रष्टाचारियों को डरा करके और भ्रष्टाचारियों को आपस में शामिल करा रही है। वो एक नारा देती थी कांग्रेस मुक्त भारत, लेकिन भाजपा आज के डेट में कांग्रेस युक्त भाजपा बन गई है। मेरी पार्टी का कोई नेता के ऊपर भ्रष्टाचार का आरोप लगेगा तो मैं उसका भी सपोर्ट नहीं करूंगा। और मैं आपको बताऊं, यही जो हमारा एक एक प्रिंसिपल पॉलिटिक्स है, यही प्रिंसिपल पॉलिटिक्स का एक उदाहरण मैं आपको दे दूं। जब मैं यूनिवर्सिटी का चुनाव लड़ रहा था तो हमारे एक सीनियर लीडर ने एक हिंदी सिनेमा की एक्ट्रेस के ऊपर एक कमेंट किया जो कि जेंडर जस्टिस के हिसाब से ठीक नहीं था। पब्लिकली जो है हम लोग उसको क्रिटिसाइज किए, उसको सपोर्ट नहीं किए, उसको इंडोर्स नहीं किए। आज के डेट में इस सिद्धांतवादी राजनीति को लागू करने की देश है। भगत सिंह का नाम, महात्मा गांधी का नाम, अंबेडकर का नाम बस नाम लेने के लिए नहीं है। उनके जो व्यवहार हैं, उनके जो सिद्धांत है, उस सिद्धांत और व्यवहार की जो एकरूपता है उसको जीवन में उतारने की ज़रूरत है। मैं कह रहा हूं कि कांग्रेस, एनसीपी, बीजेपी छोड़ दीजिए, मेरी पार्टी का कोई नेता अगर भ्रष्टाचार का आरोपी होगा तो मैं उसका भी समर्थन नहीं करूंगा। आरोप तो मेरे ऊपर देशद्रोही होने का है, मेरे ऊपर देशद्रोही होने का आरोप है, लेकिन व्हाट्सएप जो है वो कोर्ट नहीं हो सकता है। कोर्ट अगर किसी को भ्रष्टाचारी साबित कर दे, कोर्ट में अगर कोई भ्रष्टाचारी साबित हो, कोर्ट में अगर कोई एंटी नेशनल साबित हो, कोर्ट में अगर कोई राजद्रोही साबित हो, तब उसका समर्थन हम करें तो हम अपराधी हैं। सिर्फ आरोप के आधार पर अगर आप बात करेंगे तो आरोप तो पॉलिटिकल वेंडेटा के लिए किसी के ऊपर भी लगाया जाता है, तो पॉलिटिकल वेंडेटा को भी समझना जरूरी है। और ये जो सरकार है इसका तो यही काम है।
आप आप मुझे बताइए, अमर्त्य सेन जो नोबेल नोबेल लॉरिएट हैं, ये उनको एंटी नेशनल बोलते हैं, तो क्या हम अमर्त्य सेन के साथ खड़ा होना बंद कर दें? रवीश कुमार जो पत्रकारिता में एक अच्छा मानदंड लेकर के चलते हैं, उसको ये राजद्रोही पत्रकार बोलते हैं, तो क्या उनके साथ खड़ा होना बंद कर दें? आज हमारे लिए सिद्धांतों पे खड़ा होना, वैसे व्यक्तियों के पक्ष में खड़ा होना जो न्याय पसंद है, बहुत ज़रूरी है। हम देखे हैं कि किस तरीके से गौरी लंकेश की हत्या हुई और उनकी हत्या में जो शामिल लोग थे, वही लोग जितेंद्र आवार के ऊपर भी हत्या करने का अटेम्प्ट ले रहे थे और घर के बाहर पकड़े गए और अभी जेल में बंद हैं। तो वैसे लोगों का समर्थन करना ज़रूरी है। आज भी हम अपने सिद्धांत पे टिके हुए हैं कि देश की रक्षा करने के लिए एक यूनाइटेड फ्रंट का ज़रूरत है। जो लोग अपने आप को कहते हैं कि हम सेकुलरिज्म में बिलीव करते हैं, गांधीज़म में बिलीव करते हैं, अम्बेडकरिज्म में बिलीव करते हैं, all the people should come together. और अपोजिशन की यूनिटी जो है वो सिर्फ पार्टी के स्तर पे नहीं बनेगी, जब तक मास यूनाइट नहीं होगी, यूनिटी में जब तक जो है स्ट्रगल में यूनिटी नहीं बनेगी, तब तक पार्टी की भी यूनिटी नहीं बन पाएगी।
आप उसके लिए कोशिश करेंगे, क्या करेंगे?
बिल्कुल कोशिश कर रहे हैं, ये कोशिश ही है कि हम लोग एकजुट होने का प्रयास कर रहे हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद बीबीसी से बात कर।
Thank you, thank you.